तो वेजिटेरियंस की मैंने देखा है बहुत सारी क्वेरीज रहती हैं, बहुत सारे कन्फ्यूजन्स रहते हैं और बहुत सारे सवाल भी रहते हैं कि उनके पास प्रोटीन कंज्यूम करने के ऑप्शन बहुत कम है। ठीक है, ऑफ कोर्स थोड़े से कम है अभी अगर कंपेयर करते हैं नॉनवेज से, बट वेजिटेरियंस के पास भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। कई बार ऐसा होता है हम लोग भूल जाते हैं, हमें मालूम नहीं होता कि अच्छा ये भी हम लोग कंज्यूम कर सकते हैं, ये खा सकते हैं, वो खा सकते हैं। It just we need to see कि हमारे पास क्या क्या है और क्या कहाँ कहाँ से हम अपनी प्रोटीन नीड पूरी कर सकते हैं। तो आज आप लोगों को मैं मेरे स्पेशली मेरे वेजिटेरियन फ्रेंड्स को मैं ये दिखाने के लिए आया हूँ एक recipe which is full of protein, full of fibre. पूरा फाइबर मिलेगा, पूरा प्रोटीन मिलेगा और carbs ऑफ कोर्स हैं उसमें, but those are healthy carbs, complex carbs. तो वो आज बनाएंगे और उसका नाम मैंने दिया है छोले चने राजमा मूंग Salad. तो it's a salad, veg salad है। तो 4 लेग्यूम्स फैमिली की मैंने इसमें यूज़ करी हैं दालें। वन is rajma, फिर आती है अपनी छोले जिसे आप काबुली चना बोलते हैं, वाइट वाला, और फिर है काले चने, और उसके बाद चौथा इसमें जो इंग्रेडिएंट है वो है हरी मूंग, राइट, साबुत मूंग, which is full of protein again. तो आज बनाएंगे हम यही वेज Salad और फिर दिखाता हूँ आपको क्या क्या स्टेप्स हैं इस रेसिपी के। हाय दोस्तों, मैं हूं नितिन और आप देख रहे हो आपका अपना channel हेल्दी डिशेस। तो चलते हैं, आज हम किचन में नहीं जाएंगे, मैं यहीं बैठ के आपको दिखाऊंगा कि आज हम कैसे इस रेसिपी को बना सकते हैं विदाउट कुकिंग एनीथिंग। तो हम किचन में सिर्फ एक बार जाएंगे आज शुरुआत में। उसमें हम लोग क्या करेंगे, अपनी दाल को हम वॉश करके उसे हम बॉयल करने रखेंगे अपने कुकर में। तो जैसे ही बॉयल हो जाएगी उसके बाद अपना किचन में कोई काम नहीं है। तो आइए चलते हैं। तो चना राजमा छोला सलाद के लिए हमें देखिए क्या क्या इंग्रेडिएंट चाहिए। हमारे पास है ऑफ कोर्स राजमा, मैंने चने भिगाए हैं और छोले भिगाए हैं, देख लीजिए काबुली चना और काला चना दोनों। और ये थोड़ी सी मेरे पास है मूंग दाल, राइट। सो ओवरनाइट सोक किया है इसको, मतलब 6 से 7 घंटा चाहिए सोक करने के लिए। आप ओवरनाइट कर लीजिए या सुबह मॉर्निंग में आप करके 6-7 घंटा इसे सोक कर लीजिए। अब सबसे पहले हमें क्या करना है, इसको हम थोड़ा सा बॉईल करेंगे, ज़्यादा नहीं, कम्प्लीटली नहीं पकाना है इसको, थोड़ा सा बॉईल करना है। तो डाल देते हैं हमने कुकर में और थोड़ा सा हम डालेंगे पानी और उसमें थोड़ा सा डालेंगे नमक, ठीक है। तो इसको आप 1 से 2 सीटी दे दीजिए, ज़्यादा नहीं, क्योंकि आपको इसको कम्प्लीटली नहीं पकाना है। भीगे ऑलरेडी है तो ज़्यादा मेहनत लगेगी नहीं इसको उबलने में। 1 सीटी 2 सीटी आ जाए तो काफ़ी है। थोड़ा सा नमक डाल दीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ताकि वो थोड़ा सा गलाने में मदद करे, और थोड़ा सा घी की 1-2 ड्रॉप्स, सो that इसका उबाला बाहर ना आए। सो that's it, पानी डाल दिया है। अब इसको हम रख लेते हैं गैस पे, ऑन कर लेते हैं और 2 सीटी आने तक इसको उबालते हैं और फिर देखते हैं आगे के स्टेप्स।
तो ये देखिए हमारी दाल अच्छे से उबल चुकी है, राइट। ये देखिए, तो इसको हमने उबाल लिया है। तो अब नेक्स्ट क्या करेंगे हम, हमने लिए हैं 2 खीरे, 2 टमाटर, 2 प्याज और एक मेरे पास है शिमला मिर्च, राइट। सो इस सबको हम काटेंगे, इन सबको हम काट के इसमें मिक्स करेंगे और उसके बाद स्पाइसेस भी यूज़ करेंगे और दिखाते हैं क्या करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम काटते हैं अपना बेहतरीन प्याज। प्याज काट लेते हैं। तो आप जैसा चाहे काट लीजिए, थोड़ा सा आप पतला अगर आप रखेंगे तो वो अच्छा रहेगा, राइट। ज़्यादा मोटा नहीं करना, लंबा नहीं काटना, छोटा अगर काट सको तो काट लेना, वो ज़्यादा बेहतर है। तो प्याज सारा काट लेते हैं ऐसे करके। तो आप प्याज कैसे काटते हैं, आपको आता है ऐसे काटना आता है या बोर्ड पर रख के काटते हैं? I don't know, comment के थ्रू बताना आप लोग कैसे प्याज काटना प्रेफर करते हो, क्या स्टाइल आप यूज़ करते हो प्याज काटने की, ठीक है। तो ये हमारा प्याज कट गया है, इसको हम साइड कर लेते हैं। और प्याज के बाद हम काटने वाले हैं अपनी शिमला मिर्च। तो आप शिमला मिर्च के टुकड़े भी आप थोड़े से छोटे काट सकते हैं। और आपके पास अगर बीन्स हो, बीन्स भी डाल सकते हो उसमें आप चॉप करके। आप अगर वो थोड़ा उबालना है आप उबाल सकते हो, बट बीन आप चॉप करके डाल सकते हैं ईजिली। आपके Salad में बहुत ही बेहतरीन वो जाती है, टेस्ट करेगी और हेल्थ भी आपकी अच्छी रहेगी उससे। सो बीन के साथ साथ आपके पास अगर मैं एक इंग्रेडिएंट और बता देता हूँ आपको, which is क्या था अपना कॉर्न, राइट। कॉर्न अगर आपके पास है तो आप इजीली कॉर्न भी उसमें डाल सकते हैं, तो वो भी आपका बहुत ही न्यूट्रिशियस होता है, अपनी रेसिपी में यूज़ किया करिए बेसिकली। तो इस रेसिपी के लिए, इस Salad के लिए तो वो बहुत ही उम्दा चॉइस है आपकी। तो अब हम काट लेते हैं खीरा। बहुत गर्मी है दोस्तों, तो पानी आप ज़रूर पीते रहें, अपनी शरीर को हाइड्रेटेड रखें। एक काम कीजिए, मैं आपको एक टिप देता हूँ, कम से कम 4 से 5 लीटर आप पानी पीजिए एक दिन में, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है इस गर्मी में, जिस तरह से गर्मी पड़ रही है। तो <clears throat> आप पानी पीजिए कम से कम 4 से 5 लीटर, बहुत आपको फ़ायदा करेगा गर्मी में। तो हमारी ये खीरा भी कट चुका है। अब हम काटेंगे सॉरी टमाटर अपना। तो टमाटर आप काट लीजिए।
टमाटर में बेसिकली लंबे ही पीस इसके रखना चाह रहा हूँ। इसमें एक टमाटर लंबा रख लेते हैं, एक टमाटर छोटा रख लेंगे। तो इस तरह से आप देखिए ये आपके पीस इस तरह से हो जाएंगे। तो इनको आप ऐसे ही डाल दीजिए और एक टमाटर हम लोग थोड़ा सा चॉप कर देंगे। तो ये टमाटर हमारे कट चुके हैं, आप इसको ऐसे भी काट सकते हैं अपने बोर्ड पे, राइट। तो आपके टमाटर ये कट गए हैं। इस टमाटर को मैं सोच रहा हूँ थोड़ा सा चॉप कर लूँ क्योंकि हमने लंबा एक टमाटर ऑलरेडी काट चुके हैं। तो इसे हम चॉप कर देते हैं। इसमें आप एक चीज़, एक इंग्रेडिएंट और मिला सकते हैं, वो है पनीर, राइट। पनीर अगर आप खाना चाहते हैं, पसंद है आपको, ऑफकोर्स पसंद होगा अगर आप वेजिटेरियन हो, और नहीं भी पसंद होगा तो आपको खाना ज़रूर चाहिए क्योंकि paneer is full of protein and <clears throat> good fats. तो <clears throat> आप ज़रूर <clears throat> paneer को इंक्लूड करें अपनी इस रेसिपी में। तो आपको मैं ऑप्शन दे रहा हूँ, अगर आपको ऑप्शन पसंद ना आए तो आप स्किप कर सकते हो, but it's a good option to use paneer in this way. So ठीक है, ये देखिए हमारी सारी की सारी वेजीज कट चुकी हैं। अब हम इसको जाएंगे इसमें मिलाने अपने दाल के साथ। तो अब ये देखिए बहुत ही शानदार तरीके से हमारा Salad तैयार होने वाला है। बहुत ही न्यूट्रिशियस है, फाइबर है इसमें बहुत सारा, क्योंकि राजमा में बहुत फाइबर होता है, चने में, छोले में और जो भी इसमें दालें मिलाई है उसमें बहुत फाइबर है। वेजीज से आपको थोड़े से मिनरल्स मिल जाएंगे और प्रोटीन अगेन इसमें चने हैं, सारे के सारे जो भी चार की चार दालें हैं, बहुत प्रोटीन है इसमें। अब इसमें हम थोड़ा डालते हैं चाट मसाला। चाट मसाले से इसके जायके में चार चांद लग जाते हैं। मेरा बेस्ट ऑप्शन है ये चाट मसाला। और थोड़ा सा आप नमक इसमें डाल सकते हैं। याद रखना हमने नमक डाला है ऑलरेडी इसमें, इसको बॉईल करते वक्त, तो थोड़ा कम ही यूज़ करें नमक। बेसिकली आपको थोड़ा कम ही यूज़ करना चाहिए। तो ये हम डाल देते हैं इसमें अब थोड़ी सी काली मिर्च, ब्लैक पेपर, इससे आपका टेस्ट बहुत शानदार होगा। और फाइनली मेरे पास एक थोड़ा सा लास्ट इंग्रेडिएंट है which is भुना हुआ जीरे का पाउडर, तो ये डाल दीजिए। तो बस, तो अब इसको हम मिला लेंगे। ये देखिए, तो ये हमारा तैयार है Salad. इसमें हमको एक इंग्रेडिएंट और मिलाना है, which is हरा धनिया। उसके बिना तो काम होता है नहीं। तो हरा धनिया काटेंगे और उसमें मिलाएंगे और फिर इसको हम करते हैं सर्व, राइट। तो चलते हैं। तो ये हमने देखिए बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और लास्टली हम इसमें डाल रहे हैं फाइनली हरा धनिया और हरी मिर्च, ठीक है। हरी मिर्च काट के आप इसमें डाल दीजिए चॉप करके छोटी सी, और अब इसे मिला लेते हैं। एक चीज़ और डालते हैं इसमें हम लोग जो मेरे पास नहीं है, आपका हो तो बहुत अच्छी बात है, नींबू। आपको पता है नींबू कितना हॉट है आजकल मार्केट में, राइट। तो आप नींबू लाएं और नींबू इसमें मिलाएं तो ये चार चांद लग जाते हैं इसकी जायके में। तो ये देखिए अच्छे से मिल गया है और देख के आपको लग रहा होगा कितनी न्यूट्रिशियस डिश है और कितनी हेल्दी है बेसिकली, ठीक है। तो इसे हम लोग गार्निश कर देते हैं अब अपने प्यारे धनिए से। ऑलराइट, तो अब मैं इसे टेस्ट करता हूँ बोल पे लेके। Look at this, look at this guys, look at this. Mind blowing, amazing. देखो अमेजिंग इसलिए भी ये है क्योंकि टेस्ट तो अच्छा ही है, बट अमेजिंग इसलिए भी ये है क्योंकि इसके जो बेनिफिट्स है वो बहुत अमेजिंग है। Fiber, protein, good carbs, veggies, minerals, vitamins, बहुत सारी चीज़ें इसमें हैं। तो perfect dish for everyone I would say, not only vegetarian, but yes vegetarian इसको आपका ट्राई कर सकते हैं। तो यही थी आज की रेसिपी गाइस, और आपको अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, ट्राई करना घर पे अपने, और बताना क्या एक्सपीरियंस रहा आप लोगों का। Hit the like button, subscribe ज़रूर कर लेना अगर नहीं किया है, इतना यहाँ तक वीडियो देख के आए हो तो ज़रूर करना सब्सक्राइब। आप लोगों की मुझे हेल्प चाहिए तो please help me gain, I need to gain इतने सारे सब्सक्राइबर, राइट। नोटिफिकेशन बेल को भी हिट कर लेना क्योंकि मैं अगला वीडियो लाऊंगा तो आपके मोबाइल्स पे, आपके फ़ोन्स पे वो अपडेट आ जाएगा। सो यही थी आज की रेसिपी और इसी नोट पे फिनिश करते हैं। Till we meet again, keep cooking and keep cooking, right.